अभिनेत्री rhea चक्रवर्ती ने sushant singh rajput की जिंदगी में जहर घोल रखा था, उनके परिवार से उन्हें दूर कर रखा था। rhea सुशांत को दवाइयों का ओवरडोज देती थी। rhea की नजर सुशांत के पैसों पर थी। ये तमाम आरोप bihar police ने खूबसूरत और मासूम दिखने वाली rhea चक्रवर्ती पर लगाए हैं। इन आरोपों को जानने के बाद हर कोई हैरान है कि rhea की भोली भाली सूरत के पीछे इतने गहरे राज छुपे हो सकते हैं। सुशांत के पिता के के सिंह द्वारा bihar police में दर्ज करवाई गई एफ I R के आधार पर सीबीआई ने rhea समेत छह अन्य लोगों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है। इसी बीच सुशांत के खिलाफ रची गई rhea की एक और साजिश का खुलासा हुआ है। मुंबई से जांच कर बिहार लौटी bihar police ने supreme court में हलफनामा दाखिल किया है, जिसमें bihar police ने rhea चक्रवर्ती पर कई गंभीर आरोप लगाए हैं। अपने हलफनामे में bihar police ने कहा है कि rhea चक्रवर्ती सुशांत को दवाइयों का ओवरडोज दिया करती थी। rhea और उनके परिवार का एकमात्र मकसद सुशांत के पैसे हड़पना था। rhea और उनका परिवार सुशांत की जिंदगी में पैसों के लालच के मकसद से आए थे। बाद में rhea ने अपने परिवार के साथ मिलकर सुशांत की मानसिक बीमारी की झूठी तस्वीर तैयार कर दी थी, जिसके लिए वह सुशांत को अपने घर ले गई थी और वहीं उन्होंने सुशांत को दवाइयों की ओवरडोज देनी शुरू की थी। साथ ही bihar police ने अपना हलफनामा supreme court में दाखिल करते हुए ये भी कहा है कि mumbai police से किसी प्रकार की मदद न मिलने के बावजूद उन्हें इस केस में कई ऐसी चीजें मिली हैं जिन पर जांच की जा सकती है। आपको बता दें कि आज rhea चक्रवर्ती को प्रवर्तन निदेशालय के समक्ष पूछताछ के लिए हाजिर होना था, लेकिन rhea ने हाजिर होने से इनकार कर दिया है। rhea के वकील सतीश माने शिंदे ने बताया है कि एक्ट्रेस ने ई डी से रिक्वेस्ट की थी supreme court की सुनवाई तक उनकी स्टेटमेंट रिकॉर्ड ना की जाए, जिसे ई डी ने अस्वीकार भी कर दिया है। सूत्रों के मुताबिक सुशांत के चार बैंक अकाउंट्स की जानकारी ई डी को है। इसके अलावा सुशांत के नाम पर एक फार्म हाउस है और एक गोरेगांव में फ्लैट है। ई डी को ये भी जानकारी मिली है कि सुशांत के अकाउंट से समय समय पर rhea के अकाउंट में पैसे भेजे गए। rhea ने खार इलाके में दो फ्लैट खरीदे हैं जो हाल ही में खरीदे गए हैं। इसी बीच ये भी खबर मिली है कि सीबीआई की दिल्ली टीम जल्द ही मुंबई पहुंचने वाली है, जहां सीबीआई की मुंबई यूनिट लॉजिस्टिकल सपोर्ट मुहैया करवाएगी। एडिशनल एस पी अनिल यादव को इस मामले की जांच के लिए इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर बनाया गया है। Bureau report, E twenty four.